तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग प्रौढ़ मार्क्स यानी मैच्योर मार्क्स के बारे में पढ़ेंगे और मैच्योर मार्क्स का जो वैज्ञानिक समाजवाद है उसके बारे में पढ़ेंगे। तो जो मैच्योर मार्क्स है, मैच्योर मार्क्स है उसका कायाकल्प कहाँ से होता है? तो अठारह सौ अड़तालीस में मार्क्स ने एक पुस्तक लिखी थी, कम्युनिस्ट कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो। और यहाँ से जो उसका या, यात्रा शुरू होती है कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो से, कि कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो से लेकर और अठारह सौ सड़सठ तक जब उसने पुस्तक लिखी थी एक दास कैपिटल, तो इसके बाद की जो सारी रचनाएँ हैं, सारी रचनाएँ हैं वहाँ से हम मैच्योर मार्क्स का एक मैच्योर फेज देखते हैं, मैच्योर फेज देखते हैं। हमने देखा था कि मार्क्स, यंग मार्क्स की जो रचना थी वो पेरिस पांडुलिपियाँ थी, पेरिस मैनुस्क्रिप्ट थी, फिलोसॉफिकल एंड इकोनॉमिक मैनुस्क्रिप्ट, इन्हें पेरिस पांडुलिपि कहा जाता है। 1845 में बुक आई थी बेसिकली। फिर मैच्योर मार्क्स की जो पुस्तक है वो 1848 से यहाँ से कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो बनता है और उसके बाद की जो रचनाएं हैं वो मैच्योर मार्क्स की रचनाएं कही जा सकती हैं। तो बेसिकली समाजवाद क्या होता है, समाजवाद क्या होता है इसको देखते हैं। तो समाज में, समाज में समाजवाद है ये, समाज में सामाजिक, समाज में सामाजिक व आर्थिक समानता की बात करता है। तो समाजवाद समाज में आर्थिक समानता की बात करता है और ये उत्पादन के साधनों पर, उत्पादन के साधनों पर, उत्पादन के साधनों पर सार्वजनिक, सार्वजनिक नियंत्रण की बात करता है, सार्वजनिक नियंत्रण की बात करता है। तो समाजवाद, समाजवाद दो तरीके से हो सकता है। तो एक तो लोकतांत्रिक समाजवाद हो सकता है, लोकतांत्रिक समाजवाद जहां हम प्रेम पूर्वक, प्रेम पूर्वक समाजवाद को लाएं, पूंजीपतियों की, पूंजीपतियों की जो मन है या पूंजीपतियों का जो इच्छा है उनको, या जो उनका कॉन्शियसनेस है, आत्मा, उसको झकझोर कर हम लाएं, या शांतिपूर्वक तरीके से, वोट के तरीके से, सोशल डेमोक्रेसी जिसे कहा जाता है, उसके माध्यम से हम समाजवाद ला सकते हैं। दूसरा तरीका है क्रांति का, जिसकी वकालत मार्क्स करता है। दूसरा जो तरीका है वो क्रांति का है, जिसे जो मार्क्स है वो वैज्ञानिक समाजवाद कहता है, वैज्ञानिक समाजवाद कहता है। तो बेसिकली मार्क्स क्या कहता है कि अभी तक जो फिलासफर्स हुए हैं उन्होंने इतिहास की केवल व्याख्या की है, ज़रूरत क्या है उसको बदलने की, और बदलाव कैसे आएगा, क्रांति से आएगा। इसलिए इसके समाजवाद को वैज्ञानिक समाजवाद कहता है, कहा जाता है। बेसिकली जो आगे चल के हम लोग कम्युनिज्म पढ़ेंगे, कम्युनिज्म पढ़ेंगे तो कम्यून क्या है, कम्यून, तो जो कम्यून है, कम्यून शब्द ये कम्युनिज्म से बना है। इसका तात्पर्य क्या होता है, ऐसे समाज जहां उत्पादन के साधनों पर सबका अधिकार होता है। कम्यून एक ऐसा समाज होता है जहाँ पर उत्पादन के साधनों पर सबका अधिकार होता है। और जो कम्युनिज्म है कम्युनिज्म है, ये मार्क्स की मार्क्स की अंतिम अवस्था है या मार्क्स के साम्यवाद का अंतिम चरण है कम्युनिज्म। कम्युनिज्म ये मार्क्स के साम्यवाद का अंतिम चरण है। आगे चल के हम देखेंगे कि कम्युनिज्म कैसे मार्क्स के साम्यवाद की अंतिम चरण है। सीधा समाजवाद लोकतांत्रिक समाजवाद होता है, जहाँ पर हम लोग लोकतांत्रिक तरीके से या कि डेमोक्रेटिक तरीके से समाजवाद को इंट्रोड्यूस करते हैं। तो एक सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी बनी थी जो इसकी वकालत करती है, जिसके खिलाफ ये critique of Gotha programme book लिखता है, उसका संदर्भ हम लोग पिछले लेक्चर में ले चुके हैं। तो अब यहाँ से हम लोग वैज्ञानिक समाजवाद को देख चुके हैं कि क्रांति के माध्यम से चीज़ों को बदलने का प्रयास करता है। अब जो मार्क्स के नेक्स्ट कॉन्सेप्ट हैं वो है वैज्ञानिक समाजवाद, सॉरी वैज्ञानिक भौतिकवाद यानी साइंटिफिक मटेरियलिज्म और ऐतिहासिक भौतिकवाद, ऐतिहासिक ऐतिहासिक भौतिकवाद। तो अब यहाँ से हम लोग देखते हैं इसका डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म, डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म या द्वंद्वात्मक भौतिकवाद, द्वंद्वात्मक भौतिकवाद। तो अगर हम लोग मेटाफिजिक्स तत्व मीमांसा को पढ़ते हैं, मेटाफिजिक्स को पढ़ते हैं, तो वहाँ पर दो चीज़ें आती हैं। एक तो विचार तत्व होता है, विचार तत्व होता है, विचार तत्व, और दूसरा जड़ तत्व, जड़ तत्व। तो विचार तत्व में जो चेतन तत्व है, या कि जो विचार है, विचार है, ये पूरे संसार का, संसार की धुरी होता है। तो बेसिकली यह पूरा संसार आइडिया से, आइडिया से चलता है। जब हम लोगों ने ग्रीक थिंकर पढ़ा था, प्लेटो पढ़ा था, इवन अरिस्टोटल को हमने पढ़ा था, तो यही बात करते हैं वो कि विचार, विचार ही इस जगत की, इस जगत में चेतना का काम करते हैं और विचारों से ही ये दुनिया चलती है। Ideas is the moving force of history. तो इस हिस्ट्री की मूविंग फोर्स कौन है? हिस्ट्री है। लेकिन जो जड़ तत्व हैं, जहाँ पर हम लोग मार्क्स को पढ़ेंगे, तो ये मैटर को, मैटर को मूविंग फोर्स ऑफ हिस्ट्री मानता है, मूविंग फोर्स ऑफ हिस्ट्री मानता है। तो मैटर यानी कि पदार्थ, तो रोटी कपड़ा मकान, यही है जो हमारे जो मूविंग फोर्स ऑफ हिस्ट्री है। तो इसका जो प्रोपोगेशन है मार्क्स ने किया था, आगे चल के हम देखेंगे कि कौटिल्य ने भी, कौटिल्य ने भी इसी मैटर की बात की थी, मैटर की बात की थी और जड़ तत्व को ज़्यादा महत्वपूर्ण मानता है। तो और प्लेटो, प्लेटो किसको मानता है? विचार को महत्वपूर्ण मानता है। फिर जब हम लोग डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म पढ़ पढ़ ही रहे हैं तो उसमें हॉब्स का संदर्भ लेते हैं, हॉब्स का संदर्भ लेते हैं। तो हॉब्स ने बेसिकली ये भी मटेरियलिस्टिक थिंकर था, हमने देखा था कि ये भी मैटर को, ये अरिस्टोटल को क्रिटिसाइज करता है कि अरिस्टोटल ने जो फार्म और मैटर का जो डिबेट क्रिएट की है वो गलत है और इस जो संसार की जो मूल धुरी है वो मैटर ही है और मैटर ही है जिसके माध्यम से गति होती है। और गति कैसे होती है? हम जब दूसरों की कार, महल, बड़े-बड़े है ना, अच्छे अच्छे कपड़े देखते हैं, तो हमारे अंदर गतियाँ पैदा होती हैं और इन गतियों से हमारे मस्तिष्क में कंपन पैदा होता है और हम उन चीज़ों को पाने की कोशिश करते हैं। लेकिन हॉब्स कहता है कि गति शाश्वत है, यानी गति इटरनल है, गति हमेशा होती रहेगी। और इसका जो गति का कारण क्या बताया था हॉब्स ने, हॉब्स ने क्या बताया था कारण? बाहरी, बाहरी दबाव बताया था कारण, बाहरी दबाव इसका कारण बताया था। इसीलिए हम कहते हैं कि जो हॉब्स था ये वैज्ञानिक भौतिकवाद का पिता था, यानी साइंटिफिक मटेरियलिज्म का, साइंटिफिक मटेरियलिज्म का ये जनक कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इसने जो दबाव, जो गति का कारण क्या बताया था, गति का कारण क्या बताया था, बाहरी दबाव को बताया था। वहीं जब हम लोग मार्क्स को पढ़ते हैं, मार्क्स को पढ़ते हैं तो ये हमने जब हॉब्स को पढ़ा था वहाँ भी इसका संदर्भ लिया था कि ये जो गति का कारण है, गति का कारण है उसे आंतरिक दबाव मानता है। आंतरिक, आंतरिक दबाव या द्वंद्व, जो आंतरिक द्वंद्व होते हैं उनके कारण गति होती है। इसलिए इसे, इसलिए जो मार्क्स है उससे द्वंद्वात्मक भौतिकवाद यानी डायलेक्टिकल, डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म एसोसिएट किया जाता है या इसे डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म का जनक कहा जाता है। इसके बाद डायलेक्टिकल आइडियलिज्म भी होता है, डायलेक्टिकल आइडियलिज्म भी होता है। तो जो हमने हीगल को पढ़ा था तो हमने देखा था कि हीगल और मार्क्स की हम लोगों ने तुलना की थी, तो यही तुलना की थी कि गति को दोनों महत्वपूर्ण मानते हैं, गति को दोनों महत्वपूर्ण मानते हैं हीगल, और वो द्वंद्व को, द्वंद्व को, द्वंद्व को भी दोनों महत्वपूर्ण मानते हैं। तो इसका भी डायलेक्टिकल आइडियलिज्म है और इसका भी डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म है। तो बेसिकली जो हीगल है, हीगल है वो डायलेक्टिकल आइडियलिज्म की बात करता है, यानी कि जो मूविंग फोर्स ऑफ हिस्ट्री है वो आइडिया है। इसी तरह अगर हम मार्क्स को देखते हैं तो मार्क्स इसके विपरीत क्या बोलता है, जो moving force of dialectical materialism यानी जो मूविंग फोर्स ऑफ हिस्ट्री है वो क्या है, मैटर है। जहाँ पर हीगल आइडिया को इंपॉर्टेंट मानता है, वहीं जो मार्क्स है वो मैटर को इंपॉर्टेंट मानता है। जब हमने हीगल को पढ़ा था तो हमने देखा था कि हीगल क्या बोलता है कि आपके विचार, आपके विचार आपकी परिस्थितियों का या आपके विचार आपकी सामाजिक परिस्थितियों का निर्धारण करते हैं, आपके विचार आपकी सामाजिक परिस्थितियों का निर्धारण करते हैं, ऐसा हीगल बोलता है। लेकिन जब मार्क्स को हमने पढ़ते हैं, मार्क्स को हम पढ़ते हैं तो ये कहता है कि सामाजिक परिस्थितियाँ, सामाजिक परिस्थितियाँ जो होती हैं वो हमारे, वो हमारे विचारों का निर्धारण, वो हमारे विचारों का निर्धारण करती हैं। तो जैसे रंग भेद की जो प्रॉब्लम है यूएसए में और भारत में जो छुआछूत की प्रॉब्लम है, ये एक सामाजिक परिस्थिति है जिसने ऊंच नीच का भाव पैदा किया है और हमारे जो विचार हैं उसमें ऊंच नीच का भाव पैदा किया है। तो जो सामाजिक परिस्थितियां हैं वो हमारे विचारों को निर्धारित करती हैं।
जबकि जो हेगल है वो क्या कहता है कि हमारे विचार हमारी सामाजिक परिस्थितियों का निर्धारण करते हैं। इसलिए मार्क्स कहता है कि जो हेगल है वो अपने पैरों के बल खड़ा था और उसे मैंने सीधा कर दिया। बेसिकली यही कि इसने आइडिया को मैटर से बदल दिया। तो चलिए इसको पढ़ लेते हैं कि द्वंद्वात्मक भौतिकवाद एंड डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म ये मार्क्सवाद का दार्शनिक आधार है, यानी फिलोसॉफिकल बेसिस है मार्क्सवाद का। द्वंद्वात्मक भौतिकवाद का जनक मार्क्स को कहा जाता है। वैज्ञानिक भौतिकवाद या यांत्रिक भौतिकवाद का जनक हॉब्स को कहा जाता है, गैलीलियो से ये लिया गया था। द्वंद्वात्मक चेतनावाद, द्वंद्वात्मक चेतनावाद यानी डायलेक्टिकल आइडियलिज्म, ये ये हमने कहाँ देखा था? हेगल में देखा था। सेवाइल ने सेवाइन ने आलोचनात्मक रूप से मार्क्स के द्वंद्वात्मक भौतिकवाद को नैतिक स्वच्छंदतावाद कहा। ऐतिहासिक परिवर्तन की गतिशीलता का मार्क्स का यह सिद्धांत चार परस्पर जुड़े हुए विचारों के इर्द गिर्द घूमता है। पहला आर्थिक विकास, दूसरा द्वंद्वात्मकता यानी डायलेक्टिक या डायलेक्ट्स, और तीसरा है वर्ग संघर्ष, और चौथा है क्रांति। तो चार जो महत्वपूर्ण जो ऐतिहासिक परिवर्तन हिस्टोरिकल जो चेंज होता है उसकी गतिशीलता का मार्क्स का सिद्धांत चार परस्पर जुड़े हुए विचारों के इर्द गिर्द घूमता है: आर्थिक विकास, द्वंद्वात्मकता, वर्ग संघर्ष और क्रांति। फिर द्वंद्ववाद क्या है, डायलेक्टिक्स क्या है? तो द्वंद्व क्या है? एक कोई वाद होता है, उसका प्रतिवाद होता है, और प्रतिवाद से प्रतिवाद से संवाद संवाद पैदा होता है। तो अगर पूंजीवाद पूंजीवाद वाद है तो समाजवाद समाजवाद क्या है? प्रतिवाद है। और साम्यवाद साम्यवाद ये साम्यवाद ये संवाद होगा। तो इसको देखते हैं। मार्क्स हेगल से इस बात पर तो सहमत है कि निरंतर गति व परिवर्तन का कारण द्वंद्ववाद है, यानी डायलेक्टिक्स की प्रक्रिया है, पर यह द्वंद्व आदर्श यानी आइडिया की बजाय रियल यानी मैटर, मानसिक की बजाय सामाजिक तथा चेतना की बजाय जड़ तत्व यानी मैटर में होता है। इसका तात्पर्य है कि पहले समाज बदलेगा यानी उत्पादन प्रणाली बदलेगी, फिर उसी के अनुसार विचार या मस्तिष्क बदलेगा। पहले पदार्थ बदलेगा, फिर आदर्श यानी विचार बदलेगा। तो मार्क्स ने लिखा है, मार्क्स ने लिखा है कि मनुष्य की चेतना उसका अस्तित्व तय नहीं करती, बल्कि उसका सामाजिक अस्तित्व उसकी चेतना निर्मित करती है। मनुष्य की चेतना उसका अस्तित्व तय नहीं करती है, बल्कि उसकी सामाजिक, उसका जो सामाजिक अस्तित्व होता है उसकी चेतना को निर्मित करता है। तो यहाँ पर दो तोते, दो तोतों का हम उदाहरण देते हैं। तो एक तोता जो कि एक साधु के घर में आ गया, दोनों एक ही माँ से पैदा हुए थे। एक तोता साधु के घर में आ गया और एक एक जो अपराधी था उसके उसके यहाँ आ गया। तो जो साधु था वो रोज सीताराम या राधे श्याम बोलता था। तो वो जो तोता था वो सीताराम और राधेश्याम कहना सीख गया। लेकिन जो तोता अपराधी के यहाँ रहता था, वो अपराधी अपशब्द का प्रयोग करता था, गालियाँ देता था, तो वो जो तोता था तोता था वो गालियाँ देना गालियाँ देना सीख गया, है ना, गालियाँ देना सीख गया। तो ये क्या था, जो जो मार्क्स बोल रहा है कि मनुष्य की चेतना उसका अस्तित्व तय नहीं करती, बल्कि उसका सामाजिक अस्तित्व उसकी चेतना तय करता है। तो अब इनके पास इनकी जो चेतना थी, इनकी जो चेतना थी, उनकी सामाजिक परिस्थितियाँ नहीं बदली, बल्कि जो इनकी सामाजिक परिस्थितियाँ थी, एक साधु के यहाँ पैदा हुआ तो वो सीताराम सीताराम बोल रहा था, और जो अपराधी के यहाँ पैदा हुआ वो गालियाँ दे रहा था। तो इनकी जो सामाजिक परिस्थितियाँ थी या सामाजिक जिनका अस्तित्व था, उन्होंने इनकी चेतना को निर्धारित किया, ऐसा मार्क्स बोलता है। मेरी परिस्थितियों के साथ मेरा संबंध ही मेरी चेतना है, मेरी परिस्थितियों के साथ मेरा संबंध ही मेरी चेतना है। मेरी परिस्थिति, अगर मैं एससी या दलित कैटेगरी से बिलोंग करता हूँ, तो मेरी परिस्थितियों के साथ मेरा संबंध, जो मेरा संबंध होगा उसके साथ, जो मैं प्रताड़ना झेलूंगा, जो मैं चीज़ें झेलूंगा, वही मेरी चेतना, वही मेरी चेतना डेवलप करेगी। तो मेरी चेतना अब क्या हो जाएगी, क्योंकि मैंने क्योंकि मैंने किनके विचारों को देखा है, मैंने भीमराव अंबेडकर के विचारों को देखा है, तो मैं अब भीम का फैन हो जाऊंगा, मैं भीम का फैन हो जाऊंगा। एक बालक इसकी परिस्थितियां हैं जहां पर वो हिंदू विचारधारा में पला बड़ा है, तो अब वो हिंदूवादी हो जाएगा, हिंदुत्व का झंडा लहराएगा। जो जो व्यक्ति इस्लाम में पैदा हुआ है, है ना, उसकी जो परिस्थितियां हैं, तो अब उसका उसकी जो चेतना है वो इस्लामिक हो जाएगी, इस्लामिक हो जाएगी और वो उस तरह का एक विचार रखेगा। तो यही है, जो परिस्थितियां, जिन परिस्थितियों में हम रहते हैं उसी के अनुसार हम ढल जाते हैं। डिवाइन के अनुसार मार्क्स ने हेगल की आदर्शवादी द्वंद्वात्मक पद्धति को भौतिकवादी द्वंद्वात्मक पद्धति में रूपांतरित कर दिया। मार्क्स पदार्थ को सक्रिय समझते हैं जो आंतरिक द्वंद्व से अपने आप बदलता है, जबकि हॉब्स पदार्थ को निष्क्रिय मानते थे जिसे बदलने के लिए बाह्य प्रेरणा या दबाव का जरूरत पड़ेगी। तो मार्क्स पदार्थ को सक्रिय समझता है और वो आंतरिक द्वंद्व जो इंटरनल इंटरनल जो कंफ्लिक्ट होता है उसके कारण अपने आप बदल जाती हैं चीज़ें। लेकिन हॉब्स पदार्थ को निष्क्रिय मानता था और उसका मानना था कि जो बाह्य प्रेरणा है वही एक्सटर्नल जो एलिमेंट है वो चीज़ों को प्रभावित करते हैं। तो हेगल और मार्क्स को देख लेते हैं। तो इसमें जो विषय है, दार्शनिक आधार या मूल तत्व क्या है, तो हेगल चेतना, आत्मा या विचार के तत्व को महत्वपूर्ण मानता है और यहाँ से वो आइडियलिज्म का कॉन्सेप्ट देता है, आइडियलिज्म का कॉन्सेप्ट देता है। जबकि जो मार्क्स है ये मैटर को महत्वपूर्ण मानता है और मटेरियलिज्म का कॉन्सेप्ट देता है। विकास का कारण, विकास का कारण दोनों द्वंद्व को मानते हैं या द्वंद्वात्मक द्वंद्ववाद को मानते हैं, दोनों ही द्वंद्वात्मक द्वंद्ववाद को विकास का कारण मानते हैं। प्रकृति का माध्यम तो राष्ट्रों के मध्य संघर्ष होगा, इसमें राष्ट्रों के मध्य संघर्ष होगा, जबकि मार्क्स क्या मानता है कि वर्गों के मध्य संघर्ष होगा। चरम परिणति जहां वाद संवाद रुक जाता है तो, तो जर्मन जर्मन जब राष्ट्र राज बन जाएगा तब संवाद रुक जाएगा। और मार्क्स के लिए कब संवाद रुकेगा, जब वर्गहीन यानी क्लासलेस और स्टेटलेस जब सोसाइटी बन जाएगी, स्टेटलेस सोसाइटी बन जाएगी, तब जब ना तो वर्ग रहेंगे ना राज्य रहेगा, तब जब साम्यवाद, और ये कौन सी स्थिति होगी, जब न वर्ग रहेंगे ना राज्य रहेगा, साम्यवाद की स्थिति होगी, तभी जो ये द्वंद्व है ये खत्म होंगे। हेगल कहता है कि व्यक्ति का सामाजिक अस्तित्व उसकी चेतना पर निर्भर करता है, जबकि मार्क्स कहता है कि मनुष्य का सामाजिक अस्तित्व उसकी चेतना पर आश्रित नहीं बल्कि उसकी चेतना उसके सामाजिक अस्तित्व पर निर्भर करती है, यानी जैसा समाज वैसे विचार। एंजल्स ने अपनी पुस्तक एंटी ड्यूरिंग में भौतिक द्वंद्ववाद के तीन बुनियादी नियम बताए। पहला, transformation of quantity into quality, परिणाम से गुण की ओर, परिमाण से परिमाण से गुण की ओर परिवर्तन। तो बेसिकली मार्क्स का मानना था कि पहले मात्रा बदलेगी बाद में गुण बदलेंगे, पहले मात्रा बदलेगी बाद में गुण बदलेंगे। तो मात्रा की गुणवत्ता में परिवर्तन करने का नियम है ये। इसका अभिप्राय यह है कि मात्रात्मक परिवर्तनों का परिणाम परिणाम गुणात्मक परिवर्तनों के रूप में निकलता है। मात्रात्मक परिवर्तनों का परिणाम गुणात्मक परिवर्तनों के रूप में निकलता है। पानी का ठंडा होकर बर्फ बनना, तो जैसे जैसे हमने मात्रा बढ़ाई सौ डिग्री तक, तो क्या हुआ, उसका गुण बदल गया और जो पानी था, सॉरी इसमें जो पानी का ठंडा होकर बर्फ बनना, तो जैसे जैसे हमने जैसे जैसे हमने उसकी मात्रा को कम किया, है ना, मात्रा के साथ ही हम बेसिकली खेल कर रहे हैं, तो मात्रा के साथ हमने खेल किया और जो पानी है उसके जो टेम्परेचर है उसको घटाया, जीरो डिग्री सेल्सियस तक लगा लाया, तो वो क्या बन गया, बर्फ बन गया। इसी तरह अगर हम उसको सौ डिग्री सेल्सियस तक, सौ डिग्री सेल्सियस तक गर्म करेंगे तो वो भाप बन जाएगा। तो ये जो मात्रा थी सौ डिग्री थी और गुण में क्या परिवर्तन हुआ, वो बाष्प बन गया। तो पहले मात्रा बदलेगी फिर गुण बदलेंगे। पानी का तापमान बीस से जीरो डिग्री पर आना मात्रात्मक परिवर्तन है और पानी का बर्फ बनना ये गुणात्मक परिवर्तन है। हेगेल व मार्क्स के अनुसार द्वंद्वात्मक पद्धति में परिवर्तन मात्रा मात्रात्मक से गुणात्मक की ओर होते हैं। तो quality changes into quantity, quantity changes into quality. फिर परस्पर विरोधी तत्वों की अंतर्व्याप्ति यानी इंटर पेनिट्रेशन ऑफ अपोजिट्स, तो परस्पर विरोधी तत्व पाए जाते हैं। तो अगर आप लोहे का भी उदाहरण लीजिए तो लोहे में भी दो परस्पर विरोधी तत्व पाए जाते हैं। लोहा किसी भी आकार में ढल क्यों जाता है? क्यों? क्योंकि अगर उसको बहुत ज़्यादा पिघला दिया जाता है या बहुत ज़्यादा गर्म किया जाता है तो पिघल जाता है। तो लोहे में जब हम वैसा लोहा देखते हैं तो कठोर होता है, लेकिन उसके अंदर कोमलता भी पाई जाती है। इसी प्रकार जो स्त्री है तो उसके अंदर प्रेम भी पाया, पाया जाता है और ज़्यादा आप अगर टुन्न फुन करते हैं तो कठोरता भी पाई जाती है, तो बेलन से मारती भी है। <laughs> दोनों तत्व इसमें पाए जाते हैं। समाज में भी एक अमीर वर्ग पाया जाता है, एक गरीब वर्ग पाया जाता है, वाद का भी प्रतिवाद पाया जाता है। तो यही है कि परस्पर विरोधी तत्व विरोधी तत्व पाए जाते हैं। रात है तो दिन है, दिन है तो रात है, राक्षस है तो देवता है, भगवान है तो राक्षस है, है ना। तो ये बात है, परस्पर विरोधी तत्व पाए जाते हैं। तो अमीर है तो गरीब है, पूंजीपति है तो सर्वहारा है, यही बात है। यानी विरोधी तत्वों की एकता।
कोमल वस्तु पुष्प में भी कठोरता होती है, जिससे इसका आकार बना रहता है। कठोर वस्तु लोहे में भी विपरीत गुण कोमलता होती है, जिस कारण चद्दर बनती है। वैसे ही समाज में भी दो विरोधी वर्ग यानी अमीर व गरीब साथ साथ रहते हैं। फिर निषेध का निषेध यानी निगेशन ऑफ निगेशन, निषेध का निषेध, निषेध का निषेध, ये वाद प्रतिवाद और संवाद का नियम इसको कहा जाता है। वाद प्रतिवाद और संवाद का नियम इसे कहा जाता है। तो फॉर एग्जाम्पल कोई गेहूं का दाना होता है, गेहूं का दाना होता है, तो गेहूं के दाने से क्या बना, ये, ये अगर वाद है तो प्रतिवाद क्या हो गया, पौधा हो गया। फिर जब वो पूरा गेहूं का पौधा पूरा बन जाता है तो ये संवाद हो जाएगा। संवाद तो गेहूं के दाने से, दाने से पौधा बना और पौधे से गेहूं का पेड़ बना या गेहूं का पौधा बना, ठीक है। तो ये दाना, दाना क्या है, वाद है। फिर जो गेहूं का पौधा है वो प्रतिवाद है, और जब पूरा जो गेहूं बन जाता है, जब गेहूं के पौधे से जब गेहूं निकलता है तो वो संवाद हो जाता है। और आगे चल के ये, अब ये, ये जो दाना था और ये जो गेहूं जो हमने प्राप्त किया है ये अलग है, ये दाना से ये अलग है, तो ये अब वाद बन जाएगा, वाद बन जाएगा, फिर प्रतिवाद होगा और फिर वाद होगा, तो फिर संवाद होगा और फिर वाद होगा। तो ये प्रक्रिया, ये प्रक्रिया, ये चक्र चलता रहेगा, अब तक चलता रहेगा जब तक कम्युनिज्म नहीं आ जाएगा। तो आदिम साम्यवाद था, आदिम साम्यवाद के बाद दास समाज आता है, दास समाज के बाद सामंती समाज आ जाता है, सामंती समाज और फिर यहाँ पर ये, ये वाद बन जाता है। तो आदिम समाज वाद था, दास समाज प्रतिवाद था, तो संवाद क्या निकला, सामंती समाज। सामंती समाज फिर वाद बना, पूंजीवाद संवाद बना, और साम्यवाद ये, साम्यवाद ये क्या बनेगा, सर्वहारा का अधिनायकवाद ये क्या बनेगा, ये संवाद बनेगा। तो आंतरिक विरोधों, आंतरिक विरोधी तत्वों यानी विचारों का आपस में टकराना निषेध कहलाता है। और ये मार्क्स ये भी कहता है कि जो इतिहास की जो प्रत्येक अवस्था है वो अपने पहले वाली अवस्था से बेहतर होगी। तो, तो समाजवादी जो सामंती व्यवस्था है, सामंती व्यवस्था है, ये दास समाज से बेहतर होगा, क्योंकि सामंती समाज में कम से कम कृषकों को, कृषकों को थोड़ी बहुत स्वतंत्रता तो है। दास समाज से तो बेहतर है कि वो एक ही मालिक के अधीन हो गए और अपना करते रहे। सामंती समाज में कम से कम लोगों को थोड़ी बहुत स्वतंत्रता तो है। फिर पूंजीवादी समाज, तो पूंजीवादी समाज, अब अगर सामंती समाज से हम लोग पूंजीवादी समाज की ओर बढ़ गए तो ये सामंती समाज से ये बेहतर होगा और साम्यवाद सबसे बेहतर होगा। इस प्रक्रिया में कोई तत्व अपने विरोधी से टकराकर वापस अपनी प्रारंभिक स्थिति में नहीं आता है। वही हमने कहा था कि गेहूं के दाने से भले वो अंतिम में गेहूं ही बना, लेकिन वो ये वाले गेहूं से अलग होगा, तो अपनी अंतिम स्थिति में नहीं आएगा, यानी कि निषेध का निषेध है, यानी निषेध का निगेशन ऑफ निगेशन। वाद प्रतिवाद से टकराकर वापस वाद नहीं बनता, बल्कि उसका उन्नत अवस्था संवाद बनती है। गेहूँ का दाना वाद है, अंकुरण प्रतिवाद है, फिर बाली का नया दाना संवाद है जो कि वाद से उन्नत है। द्वंद्ववाद की प्रक्रियाएँ प्रतिवाद वाद का निषेध होती हैं। द्वंद्ववाद की प्रक्रियाएँ प्रतिवाद वाद का निषेध होती हैं तथा संवाद निषेधों का निषेध होती है। फिर आधुनिक जो बुर्जुआ समाज है यानी पूंजीवादी समाज है की उत्पत्ति सामंती समाज के विध्वंस के बाद हुई है। प्रत्येक अवस्था पहले से उन्नत होती है। पूंजीवाद में हजार अवगुण हैं, फिर भी वह सामंतवाद से अच्छी अवस्था है। इतिहास की प्रत्येक नई अवस्था अपनी पिछली अवस्था से बेहतर होती है। कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो में मार्क्स ने जहाँ एक तरफ पूंजीवाद का शोषणकारी व नकारात्मक पहलू पेश किया है, वहीं तीन कारणों के आधार पर इसकी प्रशंसा भी की है। ये तीन कारण कौन कौन से हैं? तो ये पूंजीवाद की प्रशंसा भी करता है। पहला, जो पहला प्रशंसा का कारण है वो है कि उत्पादन के साधनों व तकनीक में क्रांतिकारी परिवर्तन आता है। उत्पादन के साधनों व तकनीक में क्रांतिकारी परिवर्तन आता है। तो हमने देखा था जैसे ही इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन होता है तो जहाँ हम लोग जो कपड़ा बुन रहे थे तो वो हाथ से कपड़ा बुन रहे थे, तो उसमें मशीनों का आविष्कार हुआ, तो उत्पादन के साधनों व तकनीक में क्रांतिकारी परिवर्तन हुआ। तो यही है, जैसे पूंजीवाद आता है तो उत्पादन के साधनों और तकनीक में क्रांतिकारी परिवर्तन होता है। मार्क्स ने लिखा है कि पूंजीवाद की शानदार उपलब्धियों के सामने मिस्र के पिरामिड, रोमन नहरें, गोथिक भवन फीके पड़ जाएँगे। इसने ऐसे अभियान चलाए हैं जिनके सामने राष्ट्रों के सारे प्रसार और धर्मयुद्ध कुछ भी नहीं है। तो हमने देखा है कि जैसे ही पूंजीवाद आता है, है ना, तो मनुष्य के चलने के जो ट्रांसपोर्टेशन के कितने सारे साधन आ जाते हैं, ट्रांसपोर्टेशन के कितने साधन आ जाते हैं। हमने नावें बनाई, उन्नत नावें बनाई, हमने हवाई जहाज़ बनाया। तो पूंजीवाद क्या करता है, ये नई नई तकनीक, नई नई खोजों को, नई नई खोजों को ये बढ़ावा देता है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, बहुराष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय गतिविधियों का प्रचार होता है। तो अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं को पार कर कच्चे माल व बाजार की खोज होती है। तो हमने देखा था कि जैसे ही पूंजीवाद आया तो इसके कारण क्या हुआ कि जो ब्रिटेन जैसे देश थे उन्होंने कॉलोनी बनाना स्टार्ट कर दिया। तो इससे क्या हुआ कि अंतर्राष्ट्रीय जो सीमाएं थी, जो राष्ट्रीय सीमाएं थी, उनको पार कर दिया गया। कच्चे माल और बाजार की खोज में लोग बाहर निकले, तो ये बहुराष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय गतिविधियों का प्रचार प्रसार करता है। फिर भौगोलिक जो सामीप्य या शहरी सभ्यता का इसमें विकास होता है। इस प्रकार पदार्थ में विरोध निरंतर व अनंततः चलता रहता है। मार्क्स के अनुसार भौतिक पदार्थ यानी द मटेरियल और आदर्श या विचार परस्पर विरोधी भी हैं तथा उसमें एकता भी है। इसमें भौतिक पदार्थ प्रधान व विचार गौण है। इसका कारण यह है कि भौतिक वस्तु का अस्तित्व बिना मन के भी हो सकता है, परंतु विचार या मन का अस्तित्व बिना भौतिक पदार्थ के नहीं हो सकता है। तो आप रोटी के बारे में तब तक नहीं सो, सोच सकते हैं जब तक कि रोटी आपके सामने ना हो। पहली बार रोटी का बनी होगी तब रोटी का विचार आया होगा। तो यही है कि भौतिक वस्तु का अस्तित्व बिना मन के भी हो सकता है, परंतु विचार या मन का अस्तित्व बिना भौतिक वस्तु के नहीं हो सकता। इस प्रकार कार्ल मार्क्स ने हेगल के द्वंद्ववाद को पूरी तरह उलट दिया, क्योंकि हेगल आइडिया को प्रधान तथा मटेरियल को गौण मानता है। इसलिए मार्क्स कहता है कि हेगल का द्वंद्ववाद सिर के बल खड़ा था, मैंने इसे पैरों के बल खड़ा कर दिया। द्वंद्वात्मक भौतिकवाद की मान्यताओं का तार्किक आधार बहुत कमजोर है, पर मार्क्स का मूल विषय भौतिक तत्वों की प्रगति समझाना नहीं बल्कि मनुष्य के सामाजिक जीवन की भौतिक परिस्थितियां समझाना है, अर्थात ऐतिहासिक भौतिकवाद को समझाना है, ऐतिहासिक भौतिकवाद को समझाना है। तो द्वंद्वात्मक जो भौतिकवाद है इसकी मान्यताओं का तार्किक आधार बहुत कमजोर है। क्या कहता है कि पहले रोटी आई होगी तब रोटी का विचार आया होगा, लेकिन ऐसा हो सकता है कि पहले लोगों ने सोचा होगा रोटी के बारे में तब रोटी बनाई, ये भी तो हो सकता है। इसलिए इसका जो तार्किकता का आधार है बहुत कमजोर है। पर मार्क्स का जो मेन मोटिव था इन चीज़ों के इतना प्रपंच रचने का, वो ये था कि उसका मतलब वो ये चाहता था कि वो ये समझाए लोगों को कि मनुष्य के सामाजिक जीवन की भौतिक परिस्थितियों को समझाना उसका मेन उद्देश्य था। कि हमारी वो चाहता था कि जो सर्वहारा वर्ग है वो अपनी भौतिक परिस्थितियों को समझे, अपनी भौतिक परिस्थितियों, अपने शोषण को समझे, ये उसका उद्देश्य था।